स्वामी रामकृष्ण परमहंस ने विवेकानंद को ध्यान के बारे में बताया। ध्यान क्या है? वह बल जो हमें इस प्रकृति के प्रति हमारी दासता का भी प्रतिरोध करने का सामर्थ्य देता है। प्रकृति हमसे कह सकती है, देखो वहाँ एक सुंदर वस्तु है, मैं नहीं देखता। अब वह कहती है, यह गंध सुहावनी है, इसे सूंघो। मैं अपनी नाक से कहता हूँ, इसे मत सूंघ, और नाक नहीं सूंघती। आँख देख मत। प्रकृति जघन्य कार्य करती है और कहती है, बैठ जा, गर्त में गिर। मैं कहता हूँ, मुझे ना रोना है ना गिरना है, मैं उछल पड़ता हूँ, मुझे मुक्त होना ही चाहिए। कभी इसे करके देखो। ध्यान में एक क्षण के लिए तुम इस प्रकृति को बदल सकते हो। अब यदि तुम में यह शक्ति आ जाती है तो क्या यह स्वर्ग या मुक्ति नहीं होगी? यही ध्यान की शक्ति है। इसे कैसे प्राप्त किया जाए? दर्जनों विभिन्न रीतियों से प्रत्येक स्वभाव का अपना मार्ग है, पर सामान्य सिद्धांत यह है कि मन को पकड़ो। मन एक झील के समान है और उसमें गिरने वाला हर पत्थर तरंगे उठाता है। ये तरंगे हमें देखने नहीं देती कि हम क्या हैं। झील के पानी में पूर्ण चंद्रमा का प्रतिबिंब पड़ता है, पर उसकी सतह इतनी आंदोलित है कि वह प्रतिबिंब हमें स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं पड़ता। इसे शांत होने दो, प्रकृति को तरंगे मत उठाने दो। शांत रहो और तब कुछ समय बाद वह तुम्हें छोड़ देंगी। तब हम जान सकेंगे कि हम क्या हैं। ईश्वर वहाँ पहले से है, पर मन बहुत चंचल है, सदा इंद्रियों के पीछे दौड़ता रहता है। तुम इंद्रियों को रोकते हो और फिर भी बार बार भ्रमित होते हो। अभी इस क्षण मैं सोचता हूँ कि मैं ठीक हूँ और मैं ईश्वर में ध्यान लगाऊँगा, लेकिन एक मिनट में मेरा मन कहीं और चला जाता है। यदि मैं उसे वहाँ से खींचता हूँ तो वह कहीं और चला जाता है और मेरे द्वारा वहाँ अतीत में किए गए क्रियाकलापों के बारे में सोचने लगता है। इन तरंगों को ध्यान की शक्ति से रोकना है। परम आनंद का द्वार। ध्यान के द्वारा, ध्यान के द्वार से हम उस परम आनंद तक पहुँचते हैं। प्रार्थनाएँ, अनुष्ठान और पूजा के अन्य रूप ध्यान की शिशुशाला मात्र हैं। तुम प्रार्थना करते हो, तुम कुछ अर्पित करते हो। एक सिद्धांत था, सभी बातों से मनुष्य का आध्यात्मिक बल बढ़ता है। कुछ विशेष शब्दों, पुष्पों, प्रतिमाओं, मंदिरों, ज्योतियों को घुमाने के समान अनुष्ठानों, आरतियों का उपयोग मन को उस अभिवृत्ति में लाता है, पर वह अभिवृत्ति तो सदा मनुष्य की आत्मा में है, कहीं बाहर नहीं। लोग यह कर रहे हैं, पर वे जो अनजाने कर रहे हैं, उसे तुम जानबूझकर करो। यही ध्यान की शक्ति है। हमें धीरे धीरे अपने को प्रशिक्षित करना है। यह प्रश्न एक दिन का या वर्षों का और हो सकता है कि जन्मों का नहीं है। चिंता मत करो, अभ्यास जारी रखना चाहिए। इच्छापूर्वक जानबूझकर अभ्यास जारी रखना चाहिए। हम उन वास्तविक संपदाओं को अनुभव करने लगेंगे, प्राप्त करने लगेंगे, जिन्हें हमसे कोई नहीं ले सकता। वह संपत्ति जिसे कोई नहीं छीन सकता, नष्ट नहीं कर सकता, वह आनंद जिसे कोई दुख छू नहीं सकता। ब्रह्म मुहूर्त में इन दो समय में प्रकृति अपेक्षाकृत शांत भाव धारण करती है। ब्रह्म मुहूर्त में मन की स्थिरता के लिए अनुकूल है। इस दौरान शरीर बहुत कुछ शांत भाव उत्पन्न करता रहता है। इस समय साधना करने से प्रकृति हमारी काफ़ी सहायता करेगी, इसलिए ब्रह्म मुहूर्त में साधना करना आवश्यक है। तुम में से जिनको सुविधा हो वे साधना के लिए स्वतंत्र कमरा रख सकते हैं। इसे सोने के काम में ना लाओ। बिना स्नान किए और शरीर मन को शुद्ध किए इस कमरे में प्रवेश ना करो। इस कमरे में सदा पुष्प और हृदय को आनंद देने वाले चित्र रखो। सुबह और शाम वहाँ धूप और चंदन आदि जलाओ। उस कमरे में क्रोध, कलह और अपवित्र चिंतन ना किया जाए। ऐसा करने पर शीघ्र वह कमरा सत्वगुण से पूर्ण हो जाएगा। यहाँ तक कि जब किसी प्रकार का दुख या संशय आए अथवा मन चंचल हो तो उस समय उस कमरे में प्रवेश करते ही मन शांत हो जाएगा। शरीर सीधा रखकर बैठो। संसार में पवित्र चिंतन का एक स्रोत बहा दो। मन ही मन कहो, संसार में सभी सुखी हों, शांति लाभ करें, आनंद पाएं। इस प्रकार पवित्र चिंतन की धारा बहा दो। ऐसा जितना करोगे उतना ही अच्छे अनुभव होने लगेंगे।